Hello everyone, how are you? Today I will teach you subject translation, chapter 5. The name of chapter is Moron, A and N. Last video में हम लोग पढ़े थे, use of A and N. हम लोग जानते हैं कि जब भी कोई word, consonant later से start होता है, तो हम उसके आगे A का use करते हैं. और जो भी word, vowels later के साथ, vowels later से start होता है, हम उसके आगे N का use करते हैं. और इस चैप्टर में हम लोग A और N का use पढ़ेंगे, जो लास्ट चैप्टर से अधीख होगा. जैसे देखें, यहां एक्जामपल दिये गए हैं, एक बड़ी बिल्ली. पहले हम लोग पढ़े थे, जैसे एक बिल्ली, एक कुता, एक लर्का, एक लर्की. अब हम लोगों को तीन वर्ड में दिया गया है, त्री वर्ड में, जैसे एक बड़ी बिल्ली. तो हम लोग एक का तो पहले देखेंगे कि बड़ी का स्पैलिंग क्या होता है? बिग. तो बिग का स्पैलिंग किस से स्टार्ट होता है? तो हम कॉंसोनेंट के आगे क्या यूज़ करते हैं? ए. तो बनाएंगे एक बड़ी बिल्ली. तो ओ, बिग, कैट. अब देखेंगे, नेक्स देखेंगे. यहां है एक योग्य लर्की. अब हम देखेंगे कि योग्य का क्या होता है? एबल होता है. एबल का स्पेलिंग A, B, L, E. ए हमारा क्या है? भवेल है. तो हम भवेल के आगे? अन का यूज़ करते हैं. जैसे अन एबल गर्ड. ओके? नेक्स देखेंगे. एक काला कुत्ता. फिर हम देखेंगे काला का क्या होता है? ब्लैक. ब्लैक का स्पेलिंग B से स्टार्ट होता है. B क्या है? कॉंसोनेंट है. तो हम इसके आगे क्या लगाएंगे? A. अब ब्लैक डॉग. नेक्स देखेंगे. नेक्स में एक बुढ़ा आदमी. फिर हम देखेंगे की बुढ़ा का क्या होता है? ओल्ड. जो हमारा O. भावल से स्टार्ट है. तो हम इसके आगे A. लगाते हैं. तो A. ओल्ड मैन. ओके? नेक्स में है एक अच्छा बच्चा. फिर अच्छा का क्या होता है? गुड. जो गुड का स्पेलिंग कॉंसोनेंट लेटर से स्टार्ट है. तो हम इसके आगे A. लगाएंगे. A. गुड चाइल्ड. अंडेस्टूट? इस तरह हम लोगों को नेक्स्ट पेज में इसरसाइज दिया गया है. अब हम नेक्स्ट पेज देखेंगे. नेक्स्ट में है ट्रांसलेट इंटू इंग्लीस. इसको हम लोगों को इंग्लीस में अनुवाद करना है. जैसे फर्स्ट में एक योग्य डॉक्टर. तो योग्य का क्या होता है? एबल. जो हमारा भावल लेटर से स्टार्ट है. तो हम इसको बनाएंगे. एबल डॉक्टर. ओके. एक मोटी लर्की. मोटी का क्या होता है? फैट. फैट का स्पेलिंग. कॉंसोनेंट से स्टार्ट होता है. फैट. तो हम क्या लगाएंगे? अ. अ. फैट. गर्ल. ऐसे ही आप लोगों को टेन तक कम्प्लीट करना है. और नेक्स इक्सरसाइस देखिए. नेक्स्ट में है ट्रांसलेट इंटू इंग्लीज. जैसे वन में है एक सुन्दर बच्चा. तो फिर हम देखेंगे सुन्दर का क्या हता है? ब्यूटिफुल. ब्यूटिफुल. तो ब्यूटिफुल का स्पेलिंग किस से स्टाट है? बी से. बी क्या है? कॉन्सोनेंट. तो हम यहाँ क्या लगाएंगे? और ब्यूटिफुल. चाइल्ड. ओके. नेक्स्ट में है एक मीठा आलू. मीठा का क्या होता है? स्वीट. S, W, E, T. स्वीट. ऐसा हमारा क्या है? कॉन्सोनेंट है. तो हम कॉन्सोनेंट के आगे क्या लगाते है? यहाँ लिखेंगे अ. स्वीट. स्वीट. पोटाटू. ऐसे यह एक सबसाइज कम्प्लीट कर लेना है. नेक्स्ट टू नम्बर में देखें. लिखा है राइट, A, और, N in the blanks. खाली अस्थान में आपको A या N का यूज करना है. जैसे यहाँ, दिस इस डॉट डॉट एपल. तो हम देखेंगे एपल. किस लेटर से स्टाट है? भबल से. तो इसके आगे क्या लगाएंगे? N. नेक्स्ट में है, बीसीज डॉट डॉट फॉक्स. तो फॉक्स हम देखेंगे, फॉक्स F किस से स्टाट है? कॉन्सोनेंट से. कॉन्सोनेंट क्या लगाते हैं? ओ. ऐसे आपको यह एक्सरसाइज कम्प्लीट कर लेना है. ओके.